हेलो फ्रेंड, कैसे आप सभी लोग? उम्मीद करता हूँ मस्त होंगे, चकाचक होंगे, खुश होंगे। दोस्तों आ, आपको पता है कि अनअकैडमी का एक फेस्टिवल चल रहा है जिसका नाम है लर्निंग फेस्टिवल। तो क्या है लर्निंग फेस्टिवल, सबसे पहले उसको जान लेते हैं, फिर बढ़िया शानदार तरीके से पढ़ाई करते हैं। आ जाइए दोस्तों, यहाँ पे देखिए अनअकैडमी का एक फेस्टिवल चल रहा है जिसका नाम है लर्निंग फेस्टिवल, जिसमें आपको 45 दिनों का प्लस सब्सक्रिप्शन मिलेगा, वो भी मात्र दो सौ निन्यानवे रुपये में, two ninety nine, just two ninety nine में आपको 45 दिनों के लिए प्लस सब्सक्रिप्शन मिल रहा है। अच्छा, किनके लिए ये है? ये है क्लास एट से लेकर ट्वेल्थ, और अगर कोई आईआईटी नीट की तैयारी कर रहे हैं उनके लिए बहुत बढ़िया शानदार तरीके के ऑफर है, फेस्टिवल चल रहा है, इसका आप जरूर फायदा लें। और दोस्तों अगर आप लोग हमारा एक कोड यूज़ करते हैं ई पी टेन, जब आप इसको परचेज करेंगे तो वहाँ पर एक नीचे ऑप्शन आता है, वहाँ पर ई पी टेन अगर आप लोग डालते हो तो आपको अप टू बीस परसेंट डिस्काउंट मिल जाएगा। ठीक है, बीस परसेंट और लेस हो जाएगा, तो दो सौ निन्यानवे से भी कम में पड़ेगा ये, तो बहुत अच्छा है भाई। ठीक है, इसकी वैलिडिटी है तेईस अप्रैल से लेकर तीस अप्रैल, मतलब आज लास्ट डेट है तीस अप्रैल है, इसलिए आप आज ही, अभी आपके पास समय, फटाफट इसको परचेज कर लें। अच्छा, फायदे बताता हूँ, उसमें फायदे क्या है तो आपको मजा आ जाएगा। देखिए फायदा क्या है, प्लस सब्सक्रिप्शन का जो बेनिफिट है वो क्या है, पहला पहला है कि schedule chat work for you, आपके लिए पूरा शेड्यूल बनाया जाएगा, कब आपसे बात करना है, आपका सिलेबस, हर एक चीज़ आपका टाइम टेबल बनाया जाएगा। इसके बाद नो लैंग्वेज बैरियर, आपको हिंदी में पढ़ना है, जो टीचर हिंदी बोलते हैं उनसे पढ़ सकते हैं, इंग्लिश वालों से पढ़ सकते हैं, आप जिस स्टेट पे हैं वहाँ जो लोकल लैंग्वेज बोली जाती है उसमें भी पढ़ सकते हैं। इसके बाद लर्न एनी टाइम एनी वेयर, आपको पता है रिकॉर्डेड लेक्चर रहते हैं, लाइव लेक्चर रहते हैं, तो आप कभी भी कहीं पर भी पढ़ सकते हैं। इंटरेक्ट विथ your educator, जो आपको पढ़ाएगा, जो फैकल्टी पढ़ाएगी उससे आप इंटरेक्ट कर सकते हैं। आंसर लाइव पोल, आप लाइव पोल का आंसर दे सकते हैं। इसके बाद गेट्स your doubts clear, आपके जितने भी डाउट है ना आप वो क्लियर कर सकते हैं यहाँ पे, सबसे अच्छी बात ये। इसके बाद लाइव टेस्ट एंड क्यूजेस जो होते हैं, क्यूरीज रहती है, वो आप लाइव दे सकते हैं। इसके बाद देखिए यहाँ पर डिटेल रिपोर्ट एंड <coughs> एनालिसिस, आपका डिटेल एनालिसिस बनेगा 45 दिनों में आपने कितना पढ़ा, कितना सीखा, कितने टेस्ट लगाए, ये सबसे अच्छी चीज़ है। इसके बाद क्या है, PDF and learning material. भाई साहब पीडीएफ एंड लर्निंग मटेरियल क्या है, टॉप मोस्ट, इंडिया के टॉप मोस्ट एजुकेटर के द्वारा जो बनाया गया मटेरियल है वो आपको मिलेगा जस्ट 299, और उसमें भी ईपी, उसमें भी आप लोग EP10 अगर कोड यूज़ करते हो तो आपका अप टू 20% डिस्काउंट भी मिलेगा, अप टू 20% डिस्काउंट। तो इस फेस्टिवल का भैया फ़ायदा उठाएं और जल्दी से फटाफट जाके ज्वाइन कर ले। कहाँ ज्वाइन करना है, कैसे ज्वाइन करना है, डिस्क्रिप्शन में इसकी लिंक है, डिस्क्रिप्शन में जाएं, लिंक पे क्लिक करें, वहीं पहुंच जाएंगे आप। आपको एक ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा, अनअकैडमी लर्निंग ऐप, वहाँ पे कोर्स डिसाइड करना पड़ेगा कौन सा करना है, नीचे कोड डालना पड़ेगा और आपने परचेस कर लिया, ठीक है। इतनी सिंपल सी प्रोसेस और बेनिफिट इतने सारे हैं, तो जाके फटाफट कर लीजिए। अभी करना है क्योंकि लास्ट डेट है ना, ज़्यादा नहीं सोचना, ज़्यादा सोचोगे तो फिर चला जाएगा क्योंकि आज लास्ट डेट है, ठीक है। चलिए अब लोग हम पढ़ते हैं। तो दोस्तों आपको पता है कि यहाँ पे प्रैक्टिस सेशन चल रहा है, तो अगले हम लोग पंद्रह क्वेश्चन लेके आए हैं। तो जितने विद्यार्थी इस वीडियो को देखेंगे आपको सिर्फ ये करना है, यहाँ पे क्वेश्चन चलेंगे, चार ऑप्शन होंगे, आपको आंसर बताना है। सिंपल सी बात, क्वेश्चन चलेंगे, चार ऑप्शन होंगे, आपको आंसर बताना है। पंद्रह क्वेश्चनों में से आप कितने सही करते हो, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए फिर हम लोग इसी का थ्योरी क्लास देंगे, आपको पूरा स्ट्रक्चर बताएंगे, रूल बताएंगे, रेगुलेशन बताएंगे कि इंग्लिश कैसी पढ़ी जाती है। और ज़्यादा इंग्लिश नहीं भी आती, आप गांव से बिलोंग करते हो, आप सरकारी स्कूल से पढ़े लिखे हो, फिर भी आपसे कॉम्पिटिशन एग्जाम की इंग्लिश बनेगी, ये वादा है मेरा, बनेगी। क्योंकि मैं भी आ, मैं जानता हूँ कि बहुत सारे विद्यार्थी इंग्लिश का डर लेके बैठते हैं। इंग्लिश आपको भले नहीं आती हो, मगर कॉम्पिटिशन एग्जाम के क्या एक नियम है, एक प्रोसेस है, अगर आप वो फॉलो करोगे तो डेफिनेटली बनेगी ना। तो वो प्रोसेस हम आपको बताएंगे, फिर उसको आप फॉलो करना, आपसे बनेगी। चलिए पहला क्वेश्चन आपके सामने है, our arm force are dash those of the those of any other country in the world. Our arm force are dash those of any other country in the world. जो हमारी भाई आर्मी है, आर्मी की तो क्या बात करें भाई, वो तो है ही, हमें गर्व है हमारी आर्मी पर। जो हमारी आर्मी है वो दूसरे देशों से कहीं बेहतर है, कहीं सुपीरियर है, ठीक है। चलिए प्राउड ऑफ टू भाई इंडियन, अगर हम भारतीय हैं तो हमें प्राउड होना चाहिए हमारी आर्मी पर, सलूट तो बनता है। यहाँ पे देखिए superior than those of the other country, superior to आएगा, सुपीरियर फ्रॉम आएगा, सुपीरियर ऑफ आएगा। इसका आंसर आपको देना है, जल्दी से कमेंट भर दीजिए। आर्मी के लिए, आर्मी के लिए इस वीडियो को लाइक तो बनता है भाई, क्योंकि आर्मी का क्वेश्चन, पहला क्वेश्चन आर्मी का है तो लाइक बनता है। जल्दी से बताइए क्या आंसर होगा फर्स्ट का। चलिए मैं बता देता हूं, जब भी सुपीरियर की आती है ना तो सुपीरियर के साथ हमेशा टू लगता है, superior to those of any other country in the world. याद रखना आपको, इसका B is the right answer. अगला क्वेश्चन है, do not cry dash spilt milk, do not cry dash spilt milk, on spilt milk, over, about या फोर। बताइए कौन सा प्रपोजिशन आएगा इसमें। बहुत सिंपल सा लॉजिक है, आप बताइए सबसे पहले और कमेंट भर दीजिए कि फर्स्ट का आंसर और सेकंड का आंसर क्या रहेगा। सेकंड क्वेश्चन है, इसका आंसर क्या रहने वाला है। चलिए जब भी इस तरह का क्वेश्चन आए, do not cry, cry over spilt milk, do not cry over split, spilt, split नहीं है सॉरी, स्पिल्ट, स्पिल्ट मिल्क, तो यहाँ पे क्या आएगा, ओवर आएगा, ठीक है। तो do not cry over spilt milk.
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, he deserve my thanks, he deserve my thanks for dash my purse and return in to me without taking any from it. भैया अपना कभी पर्स गिर गया होगा आपका, तो किसी व्यक्ति ने बिना कुछ लिए आपको रिटर्न कर दिया। अच्छा सेंटेंस है, बताइए क्या होगा। ही डिजर्व माई थैंक्स, वो डिजर्व करता है ना, थैंक्स तो डिजर्व करेगा, उसने आपने लौटा दिया। फोर हैविंग फाउंड, फाउंड या फाउंडेड या फाइंड, बताइए इसमें क्या आंसर होगा आपके हिसाब से। थर्ड का, थर्ड का आपको आंसर लगाना है फटाफट। चलिए थर्ड का आंसर बताइए जल्दी से फटाफट, जल्दी से थर्ड का आंसर बताइए। तो थर्ड का आंसर है भाई A, A is the right answer, having found, ठीक है, thank for having found my purse and return it to me without taking any from it, तो A is the right answer. अगला देखिए सिक्स क्वेश्चन है, सिक्स का आंसर क्या है, the green eyed monster means, six नहीं है सॉरी फोर है, थर्ड के बाद आएगा फोर। फोर क्वेश्चन है, the green eyed monster means, कोई मॉन्स्टर है, कोई राक्षस है, उसकी ग्रीन आई आंखें हैं। The green eyed monster means hatred, love, leave, jealousy. बताइए आपके हिसाब से क्या आंसर होगा फोर्थ का। भाई आपको हेट तो नहीं होगा, लव नहीं होगा, लीव नहीं आएगा, जेलेसी आएगा, ठीक है। The green eyed monster means jealousy, इसका मतलब क्या होता है भाई, इसका मतलब होता है द ग्रीन आई मॉन्स्टर मतलब जेलेसी, जेलेसी मतलब जलस, अ, जलन, किसी व्यक्ति से जलन होती है ना वो। यहाँ पे देखिए the electricity is dash then coal, cheap है, टू चीप है, चीपर है या चीपेस्ट है। तो यहाँ पे द इलेक्ट्रिसिटी क्या आएगा भाई, आपको आंसर यहाँ पे मिल गया है, कोई बात नहीं, एक बोनस पॉइंट है, आपको एक आंसर दिख गया यहाँ पर। तो the electricity is <coughs> cheaper than coal, electricity क्या है, कोल से चीपर है, इसलिए यूज करना चाहिए। अगला क्वेश्चन क्या है, after six month you can also speak in English dash me, around me, like me, without me या अबाउट मी। ठीक है, ये कौन सा क्वेश्चन है, सिक्स क्वेश्चन है, इसका आंसर दीजिए जल्दी से, जल्दी से कमेंट भर दीजिए। तो भैया छह मंथ के बाद आप मेरे जैसी, मेरे जैसी इंग्लिश बोलने लगोगे, लाइक मी, तो यहाँ पे क्या आएगा, लाइक, बहुत simple, like me, around me थोड़ी आएगा यार, विदाउट मी नहीं आएगा, अबाउट मी नहीं आएगा, तो like me is the right answer. जल्दी से बताइए सेवंथ का answer, all the winners dash prize tomorrow, all the winners will be given prize tomorrow, will given, will be giving, will have given. क्या आंसर आएगा सेवंथ का? सेवंथ का आंसर बताइए, बताइए भाई, कमेंट करिए, आप लोग कमेंट तो करिए, जल्दी से फटाफट कमेंट करिए कि आपके हिसाब से क्या आंसर होगा। चलिए मैं बता देता हूं, इसका जो आंसर होगा ए होगा, all the winners will be given prize tomorrow.
एट्थ का आंसर बताइए जल्दी से। America dash the powerful president, America dash the powerful president, have, has, is या डज, क्या होगा? एट्थ का आंसर आपको बताना, फटाफट कमेंट भर दीजिए। देखिए भाई ये अमेरिका क्या है भाई, ये कंट्री का नाम है अमेरिका। हैव तो आएगा, have the powerful president, has आएगा, इज आएगा या डज आएगा, बताइए। तो अमेरिका के साथ क्या आएगा भैया? हैज आएगा। America has the powerful president, ये तो पता है ना आपको, आई के साथ हैव लगता है। सब किस सब्जेक्ट के साथ, ये सिंगुलर है, सिंगुलर सब्जेक्ट के साथ क्या लगेगा भाई? हैज लगेगा। ठीक है, नाइन क्वेश्चन का आंसर दीजिए। Aamir Khan dash new movie next year, is release, will be release, going to release या will release. तो ये will be का कोई काम नहीं है यहाँ पर, गोइंग टू भी नहीं आएगा, इज नहीं आएगा, तो यहाँ पे क्या आएगा? सिंपल will release. तो ये जो सेंटेंस है ना वो फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस है, फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस। तो फ्यूचर इंडिफिनिट टेंस में क्या आता है? Will release, सिर्फ बिल और उसके साथ वर्ब। तो आंसर क्या होगा? D is the right answer. Twelve देखिए, टेंथ का देखिए answer. Angel has been sending English learning videos dash July 2014, since आएगा। अब देखो जुलाई 2014 की बात करें ना, this is point time. कैसा टाइम है? पॉइंट टाइम है। अब बताइए पॉइंट टाइम में क्या लगता है? सिंस और फोर का आपको नॉलेज होगा ना। पीरियड ऑफ टाइम <coughs> में क्या लगता है, पॉइंट टाइम में क्या लगता है? तो पॉइंट टाइम में लगता है आपका सिंस। क्या लगता है? सिंस। तो दसवें का आंसर क्या होगा? A is the right answer. चलिए ग्यारहवें का आंसर देखिए। Angel is famous dash English in Jasdan, Jasdan. Angel is famous dash English in Jasdan, for, in, about या विथ। जल्दी से कमेंट में बताइए। जब भी इस तरह का सेंटेंस आएगा ना, एंजल इज फेमस, तो इन नहीं आएगा, अबाउट नहीं आएगा, विथ नहीं आएगा, क्या आएगा? For. Angel is famous for English in Jasdan, ठीक है, इज जासडन। ट्वेल्व का आंसर बताइए। Before sometimes comma the monkey jump in the river, तो इसका क्या आता है भाई? इनटू। जब भी आप कोई चीज में कूदते हैं ना, जैसे नदी में कूदना है, कहीं गद्दे पे कूदना है, बेड पे कूद रहा है, बिल्ली ऑन द बिल्ली क्या होती है, अगर टेबल से कूद रही है या टेबल पर कूद रही है तो इनटू का यूज होता है जनरली। तो इसका आंसर क्या आएगा? B is the right answer. Before sometimes the monkey jump into the river. Thirteen का बताइए। Before you gave answer sir dash them to us. Before you give answer sir send them to us, will send, has send या वाज सेंडिंग। बताइए थर्टीन का आंसर क्या होगा आपके हिसाब से? तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि जो हमारा सेंटेंस है वो पास्ट में है, तो इसका जो आंसर आएगा वो आएगा हैज सेंड। क्या आएगा? Had sent, had sent them to us.
अगला क्वेश्चन देखिए, 14 का आंसर दीजिए जल्दी से। Board dash not dash his question in the previous exam. Did आएगा, आस्क आएगा, वास आस्क आएगा, डस आस्क या विल आस्क, बताइए जल्दी से। 14 का आंसर आपको बताना है। बोर्ड, फिर यहाँ पे क्या आएगा, board did not ask, board did not ask any question in the previous exam. ठीक है, अगर पिछले साल, अ, कोई क्वेश्चन में क्वेश्चन नहीं आया था पिछली बार एग्जाम में, तो यही सेंटेंस बनेगा, board did not ask this question in the previous exam. तो A is the right answer. 15 पे चलते हैं हम लोग। Columbus was in the search America. Columbus ने, अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता अमेरिका की खोज किसने करी है, तो Columbus was in search dash America, for, of, about या अंडर, बताइए जल्दी से। तो भैया जब भी अगर सर्च की बात होती तो ऑफ लगता है यहाँ पर। Columbus was in the search of America, Columbus was in the search of America, Columbus America की खोज में निकला था। ठीक है, चलिए भाई अब ये समय आ गया है कि आपको बताना है कि 15 में से कितने विद्यार्थियों को 15 नंबर आए हैं और ऐसे कितने हैं जिनको 10 प्लस नंबर आए हैं। कमेंट में लिख दें, ईमानदारी से बताना है कि ऐसे कितने स्टूडेंट हैं जिनको 15 में से 15 आया है। ठीक है, कम आए तो टेंशन ना लें, आपको करा दिया जाएगा। अगर आप पहली बार इस वीडियो चैनल पे आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, क्योंकि इंग्लिश सीखने का सबसे अच्छा पॉइंट यही है, English point. यहाँ पे आप अंग्रेजी को, इंग्लिश को बहुत अच्छे से सीख सकते हो, प्रैक्टिस कर सकते हो, एंजॉय के साथ, फन के साथ अंग्रेजी सीख भी सकते हो, पढ़ भी सकते हो और आगे जाके पढ़ा भी सकते हो। ठीक है, अगर आप इन क्वेश्चनों की पीडीएफ चाहते हो तो आपको कुछ नहीं करना है। यहाँ से देखिए एक यहाँ पर क्यूआर कोड आएगा, उसे अपने मोबाइल से स्कैन करना है और पूरी की पूरी ये जो पीडीएफ है आपके साथ में आपके मोबाइल में ओपन हो जाएगी। आ रहा है, थोड़ा सा टाइम लगता है, ये आ गया। इसको आप स्कैन कर लें मोबाइल से, कहीं से भी आप मोबाइल से, दूसरे मोबाइल से स्कैन करेंगे तो एक, अ, लिंक आएगी, नीचे बोलेगा किसमें ओपन करें, तो आप किसी भी, अ, गूगल पे, क्रोम पे ओपन कर लेंगे, पूरा का पूरा पीडीएफ विथ आंसर आपको मिल जाएगा। ठीक है, चलिए तो उम्मीद करता हूं दोस्तों अगर आप आखिरी तक बने हैं तो आपको वीडियो पसंद जरूर आया होगा, तो वीडियो को लाइक जरूर कर दें, उत्साह बढ़ता है, जोश आता है, जुनून आता है और कुछ कर, मतलब ऐसा लगता है बच्चों को पढ़ाए जाओ और इनको इंग्लिश एक दिन ऐसे सिखा दो कि हर उनकी एग्जाम निकल जाए। ठीक है, तो लाइक तो बनता है। और वीडियो को अपने आसपास के लोगों को, दोस्तों को शेयर करें जो इंग्लिश पढ़ना चाहते हैं। बने रहिए, अपना प्यार बनाए रखिए इस चैनल पर, आपका अपना चैनल है English Point. जय हिंद, जय भारत, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।